तलेगाव के इदगाव में स्पोर्टक से हड़कम वर्दा जिल्ला के तलेगाव इदगाव में हुए स्पोर्ट में सपाई कामगार घायल हुआ है सुत्र के हवाली से जानकरी के नुसार सत्तावी स्पोर्टक वस्तु इदगाव में मिली है जो कि एस पोटक वस्तु किसी हेतू से रखी थी यहां बड़ा सवाल आम जनता के सुरक्षा पर उठ रहा है यहां सपोटक वस्तु रखना यानि कि जान मान को धोका पोचाना है यहां बड़ी सोची समझी साजिस तो नहीं इस पर हमारे सवत दता अब्दुल शेक का रिपोर्ट है नमश्कर सस्त्रिया काल नाकपुर से मैं अब्दुल शेक अभी हम नाकपुर से 100 किलो मेटर दूर तले गाओ में खड़े है जहां पर आप देख सकते हैं कि यह इदगा है और तले गाओ के यह इदगा भी है और सामने बाजू में लगके ठीक यहां कबरस्तान भी है तो हमने आपसे वादा किया था कि हम जब भी आपको जो भी खबर सुनाएगे वो सच और सच खबर सुनाएगे तो ऐसी कुछ संसनी लेके फिर से हम आपके बीच में मौजूद है और संसनी ऐसी कि सुनके आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे क्योंकि आज से तीन दिन बाद इदूल फितर है और इस इदूल फितर के उपलक्ष में यहां पर साप सपाई का भी काम होता है हर जगा होता है मस्जितों में होता है लेकिन ठीक इद के तीन से चार दिन पहले इसी इदगा जगा पर यहां पर पच्चिस से तीस बम यहां पर सुत्र के हवाले से हमें खबर मिली है कि पच्चिस से तीस देशी बम ठीक इसी जगा इदगा परिसर में पाए गए सफाई कर्मी आये थे यहां पर और उस सफाई कर्मी ने एक बम को छुआ जैसी ही बम को छुआ वो बम बलास्ट हो गया और उसका हाथ बहुत बुरी तरह घायल हो चुका है उंगलिया भी उसकी पूरी फूट चुकी है तो यह क्या मामला है क्या माजरा है कहीं यह किसी की शर करते हैं कि आखिर जाज में क्या मिला है क्योंकि ATS की टीम भी यहां पर मौझूद थी और ATS की टीम यहां पर बहुत बारीकियों से चांगबिन किये और चांगबिन में क्या उन्हें नजर आया है तो हम आपको आगे भी ले चलते हैं हमारे साथ बने रही है क्या नवैं अपता है मुश्ताख खान पठान तले गाओ क्या ओवा था यहां यह जो है यह मुश्लिम कबरस्तान का एरिया है यहां पर दो लोग यहां पर साफिए करने के लिए आए ते कबरस्तान के अंदर में अच्छा और साफिए करते-करते नभी निकम नाम का एक बात हैं यहां पर फोट गया इसके बाद में 47 जो बंब है यहां पे 25 द mand și बोगोड़ी है तेन रोजी सो एप्रेल है कुछ मैंद होनेstill सब्सक्राइब weapon तो यहां हरकम मजगी होगी कि बॉम को सुनते से पहले तो फिर क्या वो आप पॉलिस को कॉल किया पुलीस को हमने फोन किया फिर और फॉर मोक्किया पॉर उसकी बॉम कि जाच की हुनकर अपने क्या देखा वा दो धाएंग निकाम को उसके बात में हम लोग कब्रस्ते आने passado अब प्रशासन ने कुछ ने कुछ यहां पर करना चाहिए अभी हम तलेगाओं में आप देख सकते कि यहां पर जो यहां के तलेगाओं के जो ठानीदार है जो प्रशा सब्सक्राइब तो यहां पर देख सकते कि 예 अब जैसा कि हमने आपको बताया कि जो इदगा परिसर के अंदर 27 देशी बम जो बरामद हुए और वहां पर पुलिस की टीम भी पूरी मौजूद थी एटीएस की टीम भी मौजूद थी और हम यहां पर पुलिस टेशन में हमने आपको बताया कि हम चलते हैं पुलिस टेशन और वहां पर जानते हैं कि आखिर पुलिस को जाच में क्या मिला है लेकिन आप देख सकते हैं यहां की प्याई है आशिश गजबिय सर वह भी यहां पर जाच के लिए गुजरात में गए हुए है तो आखिर मामला क्या है जब यहां से नुरुल हसन साहब को फोन लगाया गया तो उनसे ये बात की गई तो ये आखिर माजरा क्या है तो उन्होंने ये बताया कि सुवर को मारने का एक पदार्थ है जो वहाँ पर पाया गया लेकिन सुवर को मारने का पदार्त इतनी बड़ी तादाद में इदगा परीसर में ही क्यों मिला है इतना बड़ा शहर है किसी और जगा क्यों नहीं मिला तो कहीं न कहीं ये एक साजिस नजर आती है कि इद को तीन दिन बचे है और तीन दिन पहले ही इदगा परीसर में 27 देशी घटना को अंजाम देने के जरिये से ही ये रखा गया तो हमाँ पर सत्तावी देशी बम हमें ऐसा लग रहा है और यहां के हमने कुछ लोगों से भी पूछा तो उन्होंने भी यही चीज बताया कि यहां पर एक घटना को अंजाम देने की बहुत बड़ी साजी सरची गई थी तो आगे भी हमारे साथ बने रहे और देखते रहे टेनन 24 न्यूस और विदर विदर पन न्यूस के साथ में अबदुल शेक की रिपोर्ट नागपूर